हेलो दोस्तों नमस्ट शिकार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टार्गेट गवर्मेंट पोश्ट में दोस्तों पॉलिटेखनिक प्रवेस परिच्छा 2020 को लेकर के जानकरी हैं आपर हम आपको देने वाले हैं तो न्यू अपडेट्स पानी के लिए नी सा sentenced क्या है तो यह क्या आप जानेंगे इस पुरी वीडियो में अनगे वीडियो जदा लंबी होने वाली लेकिन बहुत Yemen है आप लिए साती सा आपको यह पता चलेगा कि आपकी परिच्छा कब है क्योंकि दो एक्जाम डेट्स रखे गई आ उन दोनों डेटों में परिच्छा कब होनी है जून में परिच्छा होनी है 15 और 14 जून को ठीक है परिच्छा देती निर्दारित कर दी गई है और अनुमान गी लगाया जा रहा है कि जो कोविट-19 ने इसके चलते जो आपकी दो बर परिच्छा चेंज हुई बदली गई तो कोविट-19 यह जो आप परिवर्तन हो सकता है तो चलिए नया सत्र कप से शुरू होगा यह भी आपको जानकारी मिल जाएगी पूरी जानकारी पूरा डेटा के साथ में ऑथेंटिक जानकारी पूरी सही जानकारी प्रूफ के साथ में ठीक है वीडियो के स्टार्ट करते हैं बने ठीक हमारे साथ चलिए पहले तो हम आपको दिखाएंगे जो news update है वो news update क्या है उसके बाद में आपकी official notification पर चलेंगे ठीक है तो news update आज की क्या है भई पॉलिटेकनिक प्रविस परिच्छा अब 15 और 14 जून को ठीक है तो ये दिखिए लखनाव से update है news update पॉलिटेकनिक में दाखिले के लिए होने वाली प्रविस परिच्छा अब 14 और 15 जून को करानी की तैयारी पहले भी दो बार परिच्छा की जो तारीक है वो बदरी जा चुकी है आगे दिया गया है प्रविदिक सिच्छा अधिकारियों की जो गुरुवर मंत्री है और इनका जो प्रमुक सचीव है उनके साथ में प्रमुक बैठक हुई और बैठक होने के बाद में संयूक्त प्रविस परिच्छा परिच्छत सचीव एसके वैश्य ने बताया कि लॉक परिच्छा परिच्छत अधिकारियों की माने तो तीन मई तक इस्तियां दुरस्त ना हुई तो परिच्छा देती आगे भी बढ़ाई जा सकती है अब आगे आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट बात है परिच्छत अधिकारियों ने कहा है कि इस बार प्रविस के लिए आवेदन पहले 30 अप्रेल थे अब उसको आगे बढ़ा दिया गया है चुकि आपकी जो एक्जाम डेट है वो भी बढ़ गई है प्रोसेस हरा बढ़ गया है ठीक है तो एक्जाम डेट बढ़ने की वज़े से आपका जो आवेदन की अंतिमति थी यह 30 अप्रेल थी 30 बढ़ा करके 11 मई आवेदन तो अगर आवेदन आपने अभी तक नहीं किया है या आपके भाई नहीं किया आपकी बहन नहीं किया आपके छोटे बहन जिसको भी आप चाहते हैं कि वो पालो टेखनीक करे या उसको सजेस्ट करना चाहते हैं तो आप जरूर इस वीडियो को उन तक पहुंचाएं सियर करें हमें अब हम आपको दिखाने वाले हैं ओफिशल लॉनिफिकेशन क्या है ओफिशल लॉनिफिकेशन में जो आपकी एक्जाम डेट है वो जो गुरूप वाइस है आपकी परिच्छा कब और कब होने वाली और समय क्या रहने वाला है ठीक है तो देखेंगे भई आविदन की जो अंतिम्तिती वो बढ़ा दी गई है 11 माई कर दी गई है तो जिन भाईयों और बेहनों ने अप्लाई नहीं किया है आपके जो मिलने वाले हैं उनके बच्चों नहीं किया है तो आप उन तक वीडियो को जरूर शेर करें और वीडियो प चली अब यहां पर हम लोग यह देखने वाले हैं जो इसमें सीटें आवंटित होती हैं यह 67 पार्ट करम में होती हैं बोले तो 66 पार्ट करम होते हैं ठीक है चली तो यहां पर देखो भाई उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेस परिच्छा पॉले टेकनिक 2020 ग्रुप A 14 ज मैं आगे दूँगा आपको ग्रुप A है इसकी भी 14 जून को आपकी परिच्छा होगी लेकिन यह आपकी होगी दोपहर 5 बजे से सामको 5.30 बजे तक उसके बाद में ग्रुप B से लेकर के बाकी के जो ग्रुप बच रहें आपके उन्हें सभी की परिच्छा 15 जून को होग और बाकी कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके आप पूछ सकते हैं और दोस्तों वीडियो को लाइक और शियर अपने दोस्तों के शाथ में अपने भाईयों के साथ में जरूर करें धन्नाबाद वीडियो एक लिए आपको दिश्यों में आपको दिश्यों में अवार